परसिद नाटक कार, विलियम शेक्स्पीर दे नाटक, पैरिकलीज, प्रिंस ओफ टायर दा पंजाबी अनुवाद, कहानी दे रूप विच, जिस दा सरलेख है, पैरिकलीज. प्राणे समे एशिया माइनियोर विच दो राजे राज कर दे सन, एक दा नाम सी पैरिकलीज, अते ओ टायर नाम्मी देश दा राजा सी, दुजे दा नाम सी एंटियोक्स, अते ओ एंटियोक देश दा राजा सी. ए दो में राजे आपस्विच ग्वंडी सन, पैरिकलीज बड़ा नेक दिल पर कमजोर राजा सी, इस दे ओल्ट एंटियोक्स, बड़ा बदचलन पर शक्तिशाली राजा सी. किसे कारण दोहा राजियां दा आपस्विच वैर हो गया, पैरिकलीज बचारे नू इनना खत्रा पैगया, के ओ अपने एक बफादार अते निज्जी एहलकार, हैली केंज दी सलाते, दूर देशां दे सेर सपाटे दे बहाने, अपने देश नू कुझ समेले छड़ने त्य हो गया, जल्दी ही ओ हैली केंज नू अपना राज सौंप के टार से स्वल चला गया, ओ दी गैर हाजरी बेच जो कटनामा हो गया, ओ दस्याहन के पैरिकलीज दा एक अदम बड़ा स्यानप परया सी, ओनू सफरते तुर्यां हाली एक अदा देन ही हुया सी, के राजा एंट योक्स दा एक एहलकार पैरिकलीज नू जाननों मारंदी साजश कड़के टायर विखे पहुँच गया, हैली केंज एक दम उस दा मंतर ताड़ गया, उन्हें उसे विल्ले अपने कुछ आदमी टार्सिस वल कले, तां जो ओ राजे पैरिकलीज नू एंटियोक्स वलों टार्सिस ने लोक बड़े गरीब अते कमजोर सन, राजे पैरिकलीज नू शाक सी के ओ वेले सर शायद ओधी मदद ना कर सकन, इसलिए ओ जहाज से चड़के उत्थों भी अगां किसे होर पास से सफरते तुर पया, पर बदकिस्मती नार रस्ते विच एक बड़ा खतरनाक तुफान आ गया, जिस विच जहाज गर्क हो गया, जहाज बिच सफर कर रहे मसाफरा मिचों केवल पैरिकलीज ही बचया, ते ओ भी बड़ी बुरी हालत बिच, अद मोय अते फटड होई राजे नू लेरा ने पेंटा पोलिस दे चिटानी किनारे ते जास उटया, जिथे स मोनाईट्स नादा एक नेक राजा राज करदा सी, पैरिकलीज दी हालत इनी तर्स जोग सी के ओ जियोन नाडों मर जाना ज्यादा चंगा समय दा सी, ओ इस हालत बिच पेया ही सी के कुछ माच्छी उस पास से आ निकले, उना ने उसनू मसीबत विच वेख के दिलासा देता पैननल नई कपड़े लीडे देते, उनू महमान बनाके उपड़े कार लेयाई अते उदा बहुत निगा स्वागत कीता पैरी कलीज उना दी आउपगत ते बड़ा खोश होया, खापी के जदराजा अराम करन लगा ता माच्छी ने उनू दस्या के अगले दिन उत्थों बहुत सारे जोदे, राज दरबार बल, शेजादी थे असा दे सौमबर ते आप पो अपनी किस्मत अजमान ले जा रहे हन राजे ने किहा, जे किस्मत मेरा साथ देवे ता मैं भी उत्थे जाणनू ते आ रहाँ, इनने नू लागे दे कुछ होर माच्छी भी उत्थे आप उन्चे, उना ने दस्या के उना ने मच्छीया फड़न ले जद उस दिन समुंदर विच जाल सुटे आ, ता उस विच मच या दी था, एक जंगाली होई प्राणी संजो उना दे हत आ लगी है, उस संजो नू वेह के पैरिकलीज ने किस्मत दतानवाद कीता, क्योंके ए ओही संजो सी, जेड़ी किसे समय उदे पिता ने उनू इनाम बजों दित्ती सी, पैरिकलीज ने ए संजो माच्छी तो मंग द जानता हा, जे मेरी किस्मत ने साथ दित्ता, ता मैं तेनू इस बदले दिल खोल के इनाम दे माँगा, माच्छी मन गया, अते पैरिकलीज संजो पैन के होर ज़रूरी त्यारी करके राज़ दरबार बल तुर पिया, उस दे टाल उपर एक सुक्ती होई टानी उक्री होई सी जो उपर ले से रे तो हरी परी सी, अते उस उत्ते ए संदेश लेखिया होया सी, एसे आस बिच मैं जियूँदा हाँ सिमो नाइट्स ने ए पढ़के अपनी लड़की नू केहा, एक ऐसा संदर संदेश है, नराश्ता दी हालत बिच भी इसनू आस है के एदी किस्मत फेर जाग उठेगी स्वंबर बेच जिन्नियां भी खेड़ा होया, पैरिकलीज हर एक बेच जत गया, अते जत दा सेरा शैजादी ने अपने हत्थानाल पैरिकलीज नू पहनाया फेर ओने ओस्तों ओदा ना अते पता टिकाना पुछेया, पैरिकलीज ने उत्तर देता के ओटायर दा एक योधा है, ओने जान के एगल लुका लेई के ओटायर दा राजा है, क्योंके ओनू डर सी के जे किते ओदे उत्थे होन दी खबर एंटियोक्स तक पहुंच गई, त शहजादी थी ऐसा नू, ओदी रोब दाब, नुहार, बहादरी अते नेक दिली करके उस नाल प्यार हो गया, ओने अपने पिता नू कह देता कि जे ओदा व्याँ पैरिकलीज नाल ना होया, ता ओदेली जिऊना ओखा हो जाएगा, से मुनाइट्स पैरिकलीज ते बड़ा खोश सी, ओने शहजादी नू, उस नाल व्याँ करन बारे खुली छुटी दे देती, सचमच किस्मत ने पैरिकलीज दा साथ देता, अते ओदा शहजादी नाल व्याँ हो गया, ओदर समा पाके अंटियोक्स मर गया, टायर दे लोका ने पैरिकलीज बारे बौचर कोई खब लेली बेंती किती, पर हैलीकेंज ने अपने मालक दी बफादारी दा सबूत देंदया होया, ना कर दिती, बहुत जोर पौणते अंतनू, उने लोकां पासों एक साल दी मोलत मंगी, अते किहा, जे एक साल दे बीत, जान तक वी, राजे बरे, कोई इतला ना मिडी, ता दूरन ओ उना दी बेंती सविकार कर लवेगा, नाल ही हैलीकेंज ने परिकालीज नू लबण लई, दूर दूर तक आपने राजदूत पेश देते, इना बिचों केई पेंटा पोलिस बच भी जापोंचे, अते अपने राजे नू ओथे वेह के, उना ने बेंती किती, कि ह और राजे नू आपने देश मोड ओना चाहिदा है, क्योंके एंटियोक्स दी मौत कारण उनू होन कोई खत्रा नहीं रहा, इसते पेरिकालीज ने अपने सोरे अते पत्नी नू आपनी असलियत दस दिती, सारे लोक ए जान के बहुत खोश हुए के शहजादी थी ऐसा दा प अपने देशवल विदा की ता, पर समुंदर दे देवते ने एक बार फेर पेरिकालीज ते अपना गुसा कड़िया, सफर कर दिया, एक दिन पहला वांग ही एक जबरदस्त तुफान आया, तुफान हली जोरां ते सी के एक नौकर ने पेरिकालीज नू आके खबर देती के शहजादी ने एक लड़की नू जनम दिता है, एक खबर सुनके उनू बड़ी खुशी होनी सी, पर नाल ही उने ए हिर्देवेदिक खबर भी सुना दिती के ओधी प्यारी पतनी थैई सा गुजर गई है, पेरिकालीज दुखी देलनाल देवते अंकुडों अपनी नमी जन लड़की ले असीसा मंग ही रहा सी कि नौकरा ने आके बेंती कीती, हजूर साननू राणी दी लोथ नू हुने समुंदर बिच सुटना पैना है, क्योंके ज़ाद तक जहाज बिच लाश पई होवे, तो फान ने नहीं रुकना, पामे पैरिकालीज नू जहाज़िया दे इ इतर शड़क के उनू हीरे जवाराता नाड लद के एक बक्से बच बंद कीता गया, ते नाड ही राजे ने बेच एक चिठी रख देती, जिस विच लिख्या सी, जे किसमत नाड ए बक्सा किसे दे हाथ जा लग गे, तम मैं उनू ए बेंती करांगा, के ओ उस विच पई रा केवल इस बक्से बच पै होए हीरे जवाराता ना, बलके देवत्यान दी खुशी दा भी हकदर है, इस पिछों बक्से नू लेरां दे हवाले कर देता गया, ए तरदा तरदा एक दिन यूफीसिस दी बंदरगा दे, सेरीमन ना दे एक सरदार दे नौकरां दे हाथ जा लग जद बक्से नू खोल ले आ गया, तो ओ की वेख दे हन, के उस बिच एक सुन्दर इस्तरी पैई है, सेरीमन नौ शाक हो गया, के जे ओ मरी हुन दी, तो इनने चरपिछों ओधी शकल बेच जरूर कुझ ना कुझ फर्क पैजान दा, उन्हें डॉक्टरां नौ सादके उनौ मोड होश वेच ले आउन दी, कोशश कीती, सच मच कोजचर पिच्छों होश आ गयी, असल बेच मलाहानू टपडा लगा सी, लड़कीनू जनम देंड समे, कमजोरी कारण ओ बेहोश होगे सी, मलाहाने उनू मरी होई समझ के, तो फांत नो बचल लेई, उनू दवादब सुटन दी किती सी, थैसा ने समझया कि होण ओदा जियोंदे जी, अपने प्यारे पती पैरिकलीज नू मिलना असंभव है, इसले यो दुनिया नू त्याग के देवी डियाना दे मंदर वेच पुजारन बन गई, एदर जादे गल हो रही सी, ता पैरिकलीज अपनी लड़ कीनू नाड लेके टार्सिस जापोंचिया, उने उस दा नाम मेरीना रख्या सी, कियोंके उने समुंदर वेचे जनम लेया सी, ओ मेरीना नू ओथों दी हाकम पास, जो ओदा अपना प्राणा मित्तर सी, छड़ के अपनी देश चला गया, ओथे लोका ने ओदा बड़ा अपनी लड़की नाड़ों किते वद के सुंदर अते समयधार निकड़ी है, तो उने इर्खा वेच आके उनू जान्नो मरवाण दा फैसला कर लिया, सो जाद मेरीना चौदा साला दी होई, तो हाकम दी वोटी ने अपने एक नौकर नू हुकम देता, कि ओ मेरीना नू किते कुछ समुंदरी लटेरे आनिकड़े, जो मेरीना नू उस कोड़ों खो के ले गए, अते एक अमीर सरदार कोड उनाने उनू बेच देता, पर मेरीना इन्नी सुंदर अते नेक सुबा आदी सी, कि ओथों दा हाकम लेसी मेक्स ओसते मोहत हो गया, ओ मेरीना नार जरूर व्या करवालेंदा, जे उनू ए पता हुंदा के ओ एक ममूली लड़की नहीं, बलके शाही खांदान विचो हैं, ओदर हाकम दे नौकर ने अपनी मालकर नू डर दे मारे चूठ मूठ दस्या के ओने ओदे होकम अनुसार मेरीना नू जाननो मार देता है, इसलिए ओने मेरीना दी एक जादगर बनवा देती, जद राजा पैरिकलीज कईया साला पिछों अपनी प्यारी लड़की नू लेन ली आया, ता ओ उनू मेरीना दी कबरते ले गई, बादशानू अपनी लड़की दी मौत ते इना तका लगा के ब्यान नहीं किता जा सकदा, ओ दुखी होके अपन देशवल बापस मुड़ गया, उन्हें प्रण कर लिया कि ओ उस देंतों शाही ठाठ बट छड़के फकीरां बरगे कपड़े पहनेगा, ना मुह हत तो एगा ते ना ही हजामत करवाएगा, जहाज दी उपरली छात ते उन्हें एक तंबूल वालेया, अते लगातर तिन मही इन्हें एक अल्ला ओसते ही बिना किसे नाड बोले चले एकांत वास बिच बैठा रहा, आखर ओदा जहाज बंदरगा बिच आठ है रहा, अते उत्थों दा हाकम लिसी मेक्स बंदरगा ते ए पोचकेच करन ले आया, कि ए जहाज किद्रूं आया है ते किद्र नू जा रहा है, जादो ने जहाज दे मसाफरां तो पेरिकलीज दी दुख परी कहानी सुने ता उनू मेरीना बरे याद आगया, ओ मेरीना नू जहाज दे सदले आया, अते कैन लगा कि ओ पेरिकलीज नू गल्बत कर ले प्रेरे, मेरीना ने बड़ी खुशी नाड एग अलमन ले अते वाकी सबना नू उत्थों परे पेज के अपने दुखी पिता दे माननू पर चौन ले एक बड़ा मनोहर अते मिठा गीत गाया। अते जादों ने मेरीना वल गौ नाल तक्या ता उने मैसूस कीता कि ओधा महांदरा ओधी स्वर्गवसी पतनी 23 नाल बड़ा मिलदा जोलदा है। इसलिए ओधे मान विच मेरीना दी जीवन कहाणी सौन दी तीबर इच्छा पैदा होगी। ओधी कहाणी सौन के उनुपता लगा कि ओधी अपनी प्यारी लड़की मेरीना ही है। प्राणियां सब गल्ला याद करके राजेदियां अखां बच अत्रू पाराए। उन्हें अपनी प्यारी लड़की नू गालना लाया। ते कैन लगा। लियाओ मैं अपने शाही बस्तर पैना पर मातमाने मेरी सौन लई है। मैंनू अपनी ग्वाची हुई लड़की वापस मिल गई है। राब्य दी उमर लम्मी करे। जद उस रात वो खुशी-खुशी सुत्ता ता उन्हें सुपने वेच देवी डियाना दे दर्शन होई। देवी उन्हें कैन लगी। तु आज ही मेरे युफूसियस दे प्रसेद मंदर वेच जा। उत्थे जद सब पुजारना एकठिया हो तु उन्हें दसी के समुद्री तुफान वेच तेरी पतनी किमे तेथों मौत ने भुशोर दिती सी। पैरिकलीज देवी डियाना दा होकम मन के सिद्धा मंदर वेच गया अते उत्थोंदियां पुजारना नू अपनी सारी दोखपरी कहाणी उने सुणाई। हाली कहाणी खतम ने सी होई के सब तो बड़ी पुजारन एक केंद्यां गश खा के डिग पे तुसी ता मेरे पती राजा पैरिकलीज हो। अते जद उन्हों होश आई ता ओ फिर कहाण लगी कि तुसी राजा पैरिकलीज नहीं हो। राजा हैरान होके कैन लगा एता मेरी थैशा दी अवाज लग दिये पर ओ तक कदों दी मर चुकिये। मैं थैशा हाँ तो अन्नू जानतों बद प्यार करनवाडी तो अड़ी पतनी। एक इंद्या थैशा ने शुरू तो लेके अखीर तक अपनी सारी कहाणी सणाई। अपनी पतनीनू मड जियोंद्या वेह के पैरिकलीज दी खुशी दी कोई हद ना रही। अके महीवतां अते दुख चलन पिछों आखर उना दोहानू मड खुशी दे देन नसीब होए अते इस खुशी वेच ओ अपने सब दुख पो लगए। मेरे इन्नानू ना केवल अपने माता पिता दे मेल जान दी खुशी होई बलके उदा व्या लिसी मैक्स नाल होन कारन ओदे मंदी मुराद भी पूरी होगी। शुक्रिया दोस्तों।